हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस टाइम बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है। अपने पौधों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है इस टाइम। अगर आपने ज़रा भी लापरवाही की तो आपके प्लांट ख़राब होने में टाइम नहीं लगेगा। इसलिए सबसे पहले तो इसके पानी पे कंट्रोल रखना, क्योंकि इन दिनों पानी बिल्कुल नहीं सूखता है, क्योंकि सनलाइट होती नहीं है, और जिससे हम और भी पानी डालते रहेंगे आपके प्लांट हंड्रेड परसेंट ख़राब हो जाएंगे। दूसरा, इनकी सनलाइट का ध्यान रखिए। जो सीजनल प्लांट है, जिनके ये फूल आने हैं, उनको धूप की तरफ रखिए। अगर और जिस प्लांट को शेड की ज़रूरत है, जिनको ओस में जल्दी पाला पड़ता है तो ख़राब हो जाते हैं, उनको आप शेड में रखिए, ऊपर से कोई कपड़े का या नेट का कवर चढ़ा दीजिए। तीसरा है, उसकी गुड़ाई इस टाइम प्लांट की बिल्कुल मत करिए। और आपने उनकी जड़ों को ऊपर नीचे किया तो उन, उनकी जड़ों को ठंड लगेगी और वो प्लांट ख़राब होना शुरू हो जाएगा। हो सके तो उसमें एक लेयरिंग उसकी कर दीजिए, किसी भी मूंगफली की, सूखे पत्तों की। मैंने बताया भी है आपको मल, मल्चिंग करना किस तरह करना है। चौथ अगला पॉइंट है आपका प्रूनिंग बिल्कुल मत करिए, कट कटिंग वगैरह बिल्कुल अपने प्लांट की बिल्कुल मत करिए, और फर्टिलाइज़र भी बिल्कुल मत दीजिए। बस जो आपने सब्जियां वगैरह उगा रखी हैं उनमें आप अपना लिक्विड होममेड फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। और ये देखिए मेरे कितने अच्छे पालक, गोभी भी बड़ी हेल्दी चल रही है अभी, और मैं इनमें हर पंद्रह दिन में फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ। बस बाकी और प्लांट में जितने भी हैं आपके जो डोरमेंसी में जा चुके हैं, उनको ना तो आप उन्हें पानी ज़्यादा देना है, ना उनको धूप में रखना है, उनको पाले से बचाइए। और इस तरह से आप अपने गार्डन को स्वस्थ रख सकते हैं।
हेलो, मैं गीता नेगी।
होप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय।